Hi everyone, Kashish Jain this side all the way from PK Makeup Studio and I hope आप बहुत बहुत अच्छे होंगे सभी लोग। सबसे पहले तो एक बात बता दूं, आज का ये जो मेकअप क्लास है, आज का जो हमारा ये वीडियो है वो थोड़ा लंबा होने वाला है, क्योंकि आज डिटेल में आप सभी की डिमांड पे मैं आपको सिखाने वाली हूँ कि पोर्स वाली, गड्ढे वाली और पिंपल वाली स्किन पे मेकअप कैसे करें, क्योंकि आप बड़ी डिमांड कर रहे थे। I know अभी आपको स्क्रीन पर तो लग ही नहीं रहा होगा कि पिंपल है, लेकिन अब देखिए। सो, आज का हमारा डेमो होने वाला है इस स्किन पे। उसके साथ ही साथ मैं आपको डिटेल में स्मोकी आइज़ और ग्लॉसी लिप्स के बारे में भी नॉलेज देने वाली हूँ। एंड अगर आप मेरी चैनल पे पहली बार आए हैं तो जल्दी जल्दी SUBSCRIBE कर दीजिए ताकि आप इसी तरीके के मेकअप वीडियोस देखते हैं और सीखते रहे। एंड अगर आपके पास अभी टाइम नहीं है पूरा वीडियो देखने के लिए तो इस वीडियो को लाइक करके रख दीजिए ताकि आप बाद में जब भी आपके पास टाइम हो तो इस वीडियो को पूरा देख सको, क्योंकि अगर आपने इस वीडियो में कोई भी पार्ट स्किप किया तो आपकी कोई ना कोई चीज़ मिस हो सकती है, इसीलिए। तो यहाँ पे मैं फेस क्लीन करने के बाद सबसे पहले मैंने लेंसेज लगा दिए हैं। काफ़ी सारे स्टेप्स जो है हम फॉलो करने वाले हैं, तो डिटेल में वन बाय वन मैं आपको स्टेप्स बताऊंगी। टोनिंग करने के बाद यहाँ पे मैं मॉइस्चराइज़र यूज़ कर रही हूँ। याद रहे जब भी ऑयली और एक्ने वाली स्किन आपके पास आए तो बहुत ज़्यादा क्रीम बेस्ड मॉइस्चराइज़र आपको यूज़ नहीं करना है, अवॉइड करना है क्रीम बेस्ड। सो मैंने यहाँ पे शॉपरेल का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया था। फिर मैंने बोला थोड़ा सा और जूम कर दो ताकि आप अच्छे से देख सको, क्योंकि मैं चाहती हूँ आप सब बहुत अच्छे से सीखो। सो, यहाँ पे मैंने यूज़ किया है प्राइमर, और प्राइमर भी आपका याद रहे बहुत ज़्यादा क्रीम बेस नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पे सोचने वाली बात ये है कि जब भी इस तरीके के पिंपल्स होते हैं तो हम क्या लगाते हैं, करेक्टर। एंड I think आप में से काफ़ी सारे लोगों को ऑलरेडी करेक्टर का तो नॉलेज होगा ही। अगर नहीं पता है आपको करेक्टर क्या होता है तो मेरी पुरानी वीडियोस चेक ज़रूर करिएगा, क्योंकि उसमें मैंने डिटेल में बताया है। आज हम कोई करेक्टर यूज़ नहीं कर रहे हैं, आज मैंने सीधा यूज़ किया है कंसीलर, और ये टार्ट का कंसीलर है जिसका शेड है टेन डीप हनी। आप चाहिए तो कोई दूसरे ई एल एफ का कंसीलर भी यूज़ कर सकते हैं। वेल, आपको एक चीज़ बता दूं, इसमें ऐसा नहीं है कि करेक्टर यूज़ करना गलत है या ऐसा मैं कुछ भी बताना नहीं चाह रही। मैं आपसे सिर्फ इतना ही कहना चाह रही हूँ, अगर आपके पास एक अच्छा कंसीलर है हाई कवरेज वाला तो आप करेक्टर नहीं लगाते हैं तो भी चलता है। सो, कहने को तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मिथ तो बहुत सारे, लेकिन सच हमेशा एक ही होता है, और वो सच ये है कि आप कुछ भी लगाएं आपका मेकअप का जो लास्ट लुक है वो अच्छा होना चाहिए। Then यहाँ पे मैंने कंसीलर लगाया है, उसे हम अच्छे से कर रहे हैं ब्लेंड। कंसीलर मैंने इनके स्किन से डार्क लगाया है, आप लोग देख सकते हो, और कितना अच्छे से जो पिंपल का रेड टोन था ना वो हाइड हो चुका है। सो, आप में से काफ़ी सारे लोग होंगे जिन्हें पिंपल्स होते होंगे, जिनकी ऑयली स्किन है, तो मैं आपसे यही गुजारिश करूंगी कि आप इस मेकअप को ट्राई करें और मुझे बताएं कि ये आपको हेल्पफुल हुआ है या नहीं। एंड अगर आप जब भी इसे ट्राई करें तो मुझे इंस्टाग्राम पे मेंशन करना मत भूलिएगा। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है kashishjain613। अब यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ फाउंडेशन। मैं हुदा ब्यूटी का फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो ओजी का भी कर सकते हैं, मेबलिन सुपर स्टे भी कर सकते हैं, आपके बजट के अनुसार आप फाउंडेशन ले सकते हैं। यहाँ पे मैं ऑल ओवर फेस पे हुदा ब्यूटी का फाउंडेशन अप्लाई कर रही हूँ। हालांकि मैंने बहुत ज़्यादा मोटी लेयर में अप्लाई नहीं किया है, इवनली मैं अप्लाई कर रही हूँ। पूरे फेस पे एक ही तरीके से इस तरीके से लगाना है आपको, कहीं पे कम कहीं पे ज़्यादा नहीं होना चाहिए, पूरा प्रॉपर लगाना है आपको।
अच्छे से लेट्स अप्लाई. सो मुझे एक सभी से सवाल था कि आप लोगों को अब क्या लगता है कि क्या करेक्टर यूज़ करना ज़रूरी है या कंसीलर यूज़ करना ज़रूरी है। कमेंट में मुझे ज़रूर लिखना कि आपको क्या दोनों ज़रूरी लगते हैं या सिर्फ दोनों में से एक ज़रूरी है। Comment down and let me know. तब तक हमारा यहाँ पे लग चुका है फाउंडेशन। अब हम इस फाउंडेशन को करेंगे अच्छे से ब्लेंड। मैं ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ करती हूँ फाउंडेशन को ब्लेंड करने के लिए। और याद रहे आपका जो ब्यूटी ब्लेंडर है वो ड्राई नहीं होना चाहिए, वेट होना चाहिए। एंड गाइज I know थोड़ी सी लंबी वीडियो है और मैंने लंबी वीडियो इसीलिए बनाई है ताकि आप हर चीज़ को डीपली समझ सको, बिकॉज मैं जानती हूँ आप में से सभी लोग Offline Courses हमारे ज्वाइन नहीं कर सकते, लेकिन ये वीडियो के माध्यम से मैं आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाने का, अ, पूरी पूरी कोशिश करती हूँ। सो इसे हम लोगों ने कर दिया अच्छे से ब्लेंड। अभी काफ़ी हद तक हमारे पिंपल्स हाइड हो चुके हैं। अब इसे मैं और भी अच्छा कवरेज दूंगी। मैंने ब्रश से भी उसे ब्लेंड किया है ताकि ये और अच्छे से सेट हो जाए। नेक्स्ट स्टेप होता है हमारा फेस हाईलाइटिंग। सो हम करेंगे फेस हाईलाइटिंग। उसके लिए मैं कंसीलर का एक ब्राइट शेड ले रही हूँ और उससे, अ, मैं फेस हाईलाइटिंग करने वाली हूँ। मैंने दो शे-, शेड मिक्स करके यहाँ पे यूज़ किए। आपको चाहिए तो आप एक शेड भी यूज़ कर सकते हो। सो फेस हाईलाइटिंग के जो भी एरियाज़ होते हैं वहाँ पे आपको ये कंसीलर लगाना है एंड then उसे ब्यूटी ब्लेंडर की मदद से ब्लेंड करना है। एंड गाइज अगर अभी तक भी आपने मेरा चैनल SUBSCRIBE नहीं किया है तो जल्दी जल्दी अभी कर लो, क्योंकि अभी हमारा आई मेकअप और लिपस्टिक मेनली आना बहुत बाकी है। सो आप लोग देख सकते हो हमारा बेस ऑलमोस्ट डन हो गया है। इसके बाद हम इसमें हाईलाइटिंग और देंगे, जैसे कॉन्टोर में करूँगी, ब्लश ऑन में अप्लाई करूँगी। और उस पर मैं आपको एक टिप शेयर करने वाली हूँ कि पिंपल वाली स्किन पे आपको किस तरीके से ब्लश ऑन और हाईलाइटर अप्लाई करना है, और वो टिप बहुत इंपॉर्टेंट होगी, ठीक है। सो अभी, अ, ये हाईलाइटिंग ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे कॉन्टोर कर रही हूँ। कॉन्टोर जो मैंने यहाँ पे यूज़ किया वो पाउडर कॉन्टोर ही है। मैंने कोई भी क्रीम कॉन्टोर या ऐसा कुछ भी यूज़ नहीं किया है, क्योंकि अगर मैं बहुत ज़्यादा क्रीमी प्रोडक्ट यूज़ करती तो शायद मेरा जो इनका जो पिंपल है वो और ज़्यादा हाईलाइट होने लग जाता। सो मैंने यहाँ पे यूज़ किया है पाउडर कॉन्टोर। एक वी शेप में आपको अप्लाई करना है और उसे ऊपर की तरफ ब्लेंड करना है। सेम नोज़ कॉन्टोर यहाँ पे मैं दे रही हूँ। जब तक आपका नोज़ कॉन्टोर प्रॉपर नहीं होगा ना तब तक मेकअप में जो इफेक्ट आना चाहिए ना वो नहीं आता, तो आपको नोज़ कॉन्टोरिंग पे खास ध्यान देना है। नेक्स्ट लिप कॉन्टोर मैं यहाँ पे कर रही हूँ। लिप कॉन्टोर हम क्यों करते हैं? ताकि हमारी जो लिप्स है वो इन्हेंस होके दिखे, प्रॉपरली दिखे। इवन आजकल, अ, जो ट्रेंड है वो काफ़ी ज़्यादा पाउटी लिप्स का है, तो लिप कॉन्टोर जब आप करेंगे तो आपके लिप्स में जो है काफ़ी पाउटी इफेक्ट आएगा। नेक्स्ट यहाँ पे मैं ब्लश ऑन यूज़ करी हूँ। मैंने थोड़ा पीच कलर का ब्लश ऑन लिया है। एक चीज़ मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करना चाहूँगी कि अगर आपके साइड्स में बहुत ज़्यादा पिंपल है, बहुत ज़्यादा एक्ने है, तो इस एरिया पे ब्लश ऑन आपको नहीं लगाना चाहिए। उससे क्या होगा, वो तुरंत उठ के दिखने लगेगा। तो मेरे अकॉर्डिंग, मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से जब भी बहुत उठा हुआ पिंपल किसी एरिया पे होता है तो मैं वहाँ पे ना हाईलाइटर लगाती हूँ ना ब्लश ऑन लगाती हूँ।
सो, अभी जैसे आप देख सकते हो इनको ना चीक्स पे एक पिंपल है, तो मैंने उस एरिया को पूरा अवॉइड ही किया है। वहाँ पे मैंने ना बिल्कुल ब्लश ऑन लगाया है, ना ही अब मैं हाईलाइटर लगाऊंगी। Then हमने जो भी बेस लगाया, कंसीलर लगाया, उसको सेट करने के लिए मैं यहाँ पे लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। लूज़ पाउडर यूज़ करने का मतलब ये नहीं है कि आप पूरा डब्बा <laughs> मुंह पे लगा दो। मैंने काफ़ी सारे ऐसे वीडियोस देखे जिसमें इतना ज़्यादा लूज़ पाउडर लगाते हैं कि पूरा मेकअप पाउडर ही हो जाता है। तो आपको हमेशा उतनी क्वान्टिटी यूज़ करनी है जितनी ज़रूरत हो, उससे ज़्यादा नहीं, पूरा डब्बा नहीं लगाना है, ठीक है। यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ ऑफरा का हाईलाइटर एंड जैसे कि मैं ऑलरेडी आपको टिप दे चुकी हूँ, पिंपल के ऊपर हाईलाइटर नहीं लगाना है, सो मैंने नहीं लगाया। साइड्स ऑफ चीक्स पे मैंने सबसे पहले लगाया, then हम नोज़ ब्रिज पे लगाएंगे। जितने भी आपके हाईलाइटिंग एरियाज है फेस पे, वहाँ वहाँ पे आपको हाईलाइटर यूज़ करना है। एंड गाइज मुझे कमेंट में बताना, हमारा बेस मेकअप ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, आपको आज का बेस मेकअप कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा। अब हम आ चुके हैं आई मेकअप के ऊपर। बहुत ईजी और फास्ट स्मोकी आईज़ मैं आपको बताने वाली हूँ और सभी लोग ये स्मोकी आईज़ कर सकते हैं, चाहे आप कॉलेज गोइंग है, चाहे आप ऑफिस जाते हैं, चाहे आप हाउस वाइफ है, आपको किसी फंक्शन के लिए तैयार होना है, तो ये आई मेकअप ज़रूर सेव कर लीजिएगा और ट्राई ज़रूर करना। एंड एक और चीज़ मैं आपको बोलूँ, जब भी आपको है ना इस तरीके के आई मेकअप करना हो ना, तो पहले आप प्रैक्टिस करिए एंड then आपको जिस भी दिन ये वेयर करना है उस दिन आप करिए, क्योंकि आप प्रैक्टिस कर लोगे ना तो आप परफेक्ट हो जाओगे इस तरीके के आई मेकअप्स में। सो, सबसे फर्स्ट हमने यहाँ पे आईब्रो डिफाइन कर दिया है। नेक्स्ट, आंखों को बड़ी दिखाने के लिए मैं वाइट काजल यूज़ कर रही हूँ और जो वाइट काजल मैंने यूज़ की है कलर क्रश की यूज़ की है। एंड गाइज मैंने है ना डिस्क्रिप्शन में एक प्रोडक्ट की लिंक डाली है, आपको वहाँ से सभी प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाएंगे। मैं अलग अलग लिंक नहीं डालती, एक ही लिंक डाली है प्रोडक्ट के लिए, वहाँ से आपको ये सभी प्रोडक्ट्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट मैं यहाँ पे इंग्लॉट का जेल लाइनर यूज़ करी हूँ। थोड़ा सा सूख गया था तो उसमें ड्यूरा लाइन मिला लिया, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग बोलते हैं मैम जेल लाइनर सूख गया है, क्या मिला है, तो आप ड्यूरा लाइन मिला लीजिए। ड्यूरा लाइन मिलाने के बाद देख सकते हो आप कितना एक्टिव हो गया ये। ड्यूरा लाइन मैं मस्कारा में यूज़ नहीं करती, अगर मस्कारा ड्राई हो जाए तो उसे फेंक दीजिएगा, क्योंकि मस्कारा का जो लास्टिंग होता है three month to four month ही होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता है। सो, यहाँ पे मैंने लोअर लैश लाइन पे एक थिक लाइन कर दी है और इसे मैं ब्लेंड करूँगी। एंड आप में से काफ़ी सारे लोग ऑनलाइन एंड Offline Course की इंक्वायरी कर रहे हैं गाइस, तो हमारा ऑनलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और हमारे ऑफलाइन कोर्सेज भी अवेलेबल है मुंबई में, सूरत में, जिसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और आप हमें कॉल भी कर सकते हैं ऑन seven double two eight double nine double six double five. और बेहतरीन और, और ज़्यादा सीखने के लिए आप ऑनलाइन या Offline Course ज्वाइन कर सकते हैं। सेम इस तरफ भी मैंने, अ, जो है काजल पहले लगा दिया एंड then उसे मैं मर्ज कर रही हूँ ब्राउन कलर के आई शेडो के साथ। एंड गाइज आपको ये मेरी नई रिंग कैसे लगी वो भी मुझे ज़रूर बताना। ये मेरा पोस्ट बर्थडे गिफ्ट था, मम्मी ने दिया है मुझे, सो मुझे तो बहुत पसंद आई, आप भी मुझे बताना आपको कैसी लगी। उसके बाद, अ, हमने लोअर लैश लाइन डन कर दिया। अब मैं आती हूँ मेन आई मेकअप पे, ऊपर वाले आई मेकअप पे। सबसे फर्स्ट मैंने लिया है वाइट आई बेस और बहुत ही मैंने उसको ना ब्लेंड करके फिर लगाया। आप डायरेक्टली मत लगा देना। जितने भी लोग वाइट बेस यूज़ करते हैं, वाइट बेस यूज़ करने के सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, जितनी कम क्वांटिटी लोगे उतना अच्छा आपका आई मेकअप होगा। सो मैंने बहुत ही कम क्वांटिटी यूज़ की है, अब लगाया है एंड then beauty blender की मदद से उसको ब्लेंड किया है।
एंड अब यहाँ पे मैं ये तीन से चार कलर्स यूज़ करने वाली हूँ स्मोकी आइज़ में, जो मैंने पहले ही आपको ऑन स्क्रीन दिखा दिया है। सबसे फर्स्ट मैं यहाँ पे ले रही हूँ लाइट ब्राउन कलर। हमेशा आई मेकअप लाइट कलर से शुरू होना चाहिए और वो डार्क कलर पे आना चाहिए। तो लाइट ब्राउन से शुरू कर रहे हैं। एक आई शेडो ब्लेंडिंग ब्रश की मदद से मैं यहाँ पे कलर लगा रही हूँ। एंड देख सकते हो आप कितना ब्यूटीफुली उसको स्मर्ज करना है, आपको मर्ज करना है, क्योंकि आई शेडो में आप जितना ब्लेंडिंग करो ना उतना कम है। तो ब्लेंडिंग करना, जितना आप ब्लेंडिंग करते जाओगे उतना आपका आई मेकअप सुंदर होता जाएगा। सो, यहाँ पे मैंने कर रही हूँ आई शेडो ब्लेंड। आराम से ये भी ध्यान रखना कि बहुत ज़्यादा ऊपर ना चला जाए, क्योंकि कभी कभी आई शेडो बहुत ऊपर चला जाता है ना तो अच्छा लुक नहीं देता, बहुत रफ लुक देता है, इसीलिए। नेक्स्ट मैं लेने वाली हूँ एक मीडियम ब्राउन कलर का आई शेडो एंड उसको मैंने मेनली क्रीज लाइन पे डिपॉजिट कर रही हूँ और ब्लेंड भी करते जा रही हूँ साथ ही साथ। मैं यहाँ पे कार्निवल का आई शेडो पैलेट यूज़ कर रही हूँ और आई मैजिक का भी आपके सामने मैंने यहाँ पे यूज़ किया। आपके पास जो आई शेडो पैलेट हो ना आपको वो यूज़ करना है। बस ध्यान इतना रखना है कि आपको प्रैक्टिस करते रहनी है एंड अगर आपको कोई भी स्टेप समझ में नहीं आए तो पीछे जाके चेक करो कि मैं किस तरीके से लगा रही हूँ, मेरा किस तरीके से मैं ब्रश को यूज़ कर रही हूँ। ये सारी छोटी छोटी चीज़ें आपकी मेकअप में बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट लाएगी। सो कोई भी चीज़ समझ में नहीं आए थोड़ा सा पीछे करके देख लो यार, आप ही का वीडियो है। सो, यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डार्क ब्राउन लिया है, उसे मैंने अच्छे से ब्लेंड किया है। एक छोटा ब्लेंडिंग ब्रश मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ। एंड सेम यहाँ पे आई मेकअप की अगर मैं बात करूँ ना, जितने इंपॉर्टेंट लाइट कलर्स है उतने इंपॉर्टेंट डार्क कलर्स भी है। सो, मैं दोनों को बैलेंस करके हमेशा चलती हूँ। और ब्लैक स्मोकी तो एक ऐसा आई मेकअप है जो आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। सभी लड़कियाँ जो भी गर्ल्स होती है वो काफ़ी ज़्यादा स्मोकी आइज़ डिमांड करती है। तो आप सभी को स्मोकी आइज़ का नॉलेज अच्छे से होना बहुत ज़रूरी है। सो डार्क ब्राउन मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया और आप लोग देख सकते हो लाइट ब्राउन और डार्क ब्राउन का इफेक्ट कितना ब्यूटीफुल आ रहा है। एंड दोनों को आपस में अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। ये मेन आई मेकअप का जो उठाव है ना वो अपने लिपस्टिक से आने वाला है। तो लिपस्टिक तक आपको कहीं नहीं जाना है, इस पूरे वीडियो को आपको अच्छे से देखना है और मुझे सुनना भी है साथ ही साथ। यहाँ पे मैंने ना ब्लैक जेल लाइनर मैंने लिया है, उसको मैंने लगाया है और उसके ऊपर मैंने ब्लैक आई शेडो लगाया है। इससे हमारा जो ये शेडो है वो बहुत डार्क दिखेगा और लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा। एंड इसके ऊपर मैं ब्लैक आई शेडो लगाते जा रही हूँ, ब्लेंड भी करते जा रही हूँ। Black smoky eyes is one of my favourite eye makeup. और आपको ये स्लो प्रोसीजर कैसा लग रहा है वो भी मुझे बताना, क्योंकि आप में से काफ़ी सारे लोग बोलते हो कि मैम आप बहुत फास्ट फास्ट बताते हो, थोड़ा स्लो बताओ। तो मैंने सोचा चलिए ये वीडियो में स्लो ही बता देते हैं तो आपको शायद और ज़्यादा समझ आएगा और आप बहुत अच्छा करेंगे। इस लुक की सभी को प्रैक्टिस करनी है और मुझे इंस्टाग्राम पर टैग करना है। मैं आप लोगों की स्टोरीज़ के लिए वेट करने वाली हूँ, ठीक है। तो आज अगर वीडियो देखा है तो आज ही के आज प्रैक्टिस कर लो ताकि मैं फटफट आप लोगों की स्टोरीज़ देखूँ इंस्टाग्राम पे। सो, यहाँ पे भी मैंने सेम जेल लाइनर लगाया, ब्लैक आई शेडो लगाया और उसे ब्लेंड कर दिया। आप लोग देख सकते हो कितना ब्यूटीफुली हमारा जो आई शेडो वो ब्लेंडेड हुआ है। देन इस आई मेकअप में चार चांद लगाने के लिए मैंने यूज़ किया है सिल्वर डायमंड पिगमेंट। इसका जो लिंक है ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में मैंने एक ही लिंक बना के डाला हुआ है, वहाँ पे आपको मिल जाएगा।
मैंने यूज़ किया सिल्वर डायमंड पिगमेंट और इससे मेरा आई मेकअप का गेटअप है ना बहुत ज़्यादा अमेजिंग हो गया। क्योंकि जब हमारे पास ब्राइड आती है ना तो वो डिमांड करती है थोड़ा सा शिमरी उसको चाहिए होता है। आजकल मैट इतना चल रहा नहीं है, सबको ग्लिटरी और शिमरी पसंद है। तो ये जो है ना आपको बिना किसी ग्लू के डायरेक्टली अप्लाई करना है, इस पिगमेंट में आपको ग्लू लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर मस्कारा करने के बाद यहाँ पे मैंने लैशेज लगा दी है और वो भी बहुत ही सुंदर लग रही है। मैंने मिंक लैशेज अप्लाई किए क्योंकि मुझे छोटी छोटी लैशेज इतनी पसंद नहीं है। मिंक लैशेज मुझे बहुत पसंद आती है आई मेकअप के साथ। सो, यहाँ पे हो चुका है हमारा ऑलमोस्ट आई मेकअप। आप लोग देखो हार्डली तीन से चार स्टेप में हमने इतना सुंदर आई मेकअप किया है। अगर मैं कर सकती हूँ तो आप लोग तो डेफिनेटली कर सकते हो। थोड़ी सी प्रैक्टिस ज़्यादा लगेगी लेकिन I am damn sure आपका स्मोकी आइज भी ऐसा ही होगा। अब मैं यहाँ पे कर रही हूँ लिपस्टिक। लिपस्टिक के पहले मैंने यहाँ पे बॉर्डर दे दिया है ब्राउन कलर का एंड ग्लॉसी लिप्स के बाद तो इस आई मेकअप का लुक बहुत ज़्यादा चेंज होने वाला है। सो, यहाँ पे ब्राउन बॉर्डर देने के बाद एक न्यूड लिपस्टिक मैं अप्लाई करने वाली हूँ। आजकल ना हमें ये नहीं पता चलता कि मैम कौन सी न्यूड लिपस्टिक बाय करें, तो इस वीडियो में मैं आपको बताती हूँ कि मेरी दो न्यूड लिपस्टिक कौन कौन सी फेवरेट है वो मैं आपको बताती हूँ। सो, यहाँ पे ब्राउन बॉर्डर के लिए आप लिप लाइनर भी यूज़ कर सकते हैं या पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। मेरा अपना टेक्निक है बनाया हुआ कि मैं पाउडर यूज़ करती हूँ, आप चाहे तो लिप लाइनर भी यूज़ कर सकते हैं। देन हम यहाँ पे यूज़ करेंगे लिपस्टिक। मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ मैक का लिपस्टिक है जिसका शेड है बर्न स्पाइस, और ये मेरा दूसरा फेवरेट न्यूड लिपस्टिक है जो कि है हुदा ब्यूटी का जिसका शेड है ट्रेंड सेटर्स। ये दोनों मेरे सबसे फेवरेट लिपस्टिक है एंड इसे मैं अप्लाई कर रही हूँ। दोनों मिक्स मैच करके मैं अप्लाई करती हूँ मोस्टली, बट अगर आप दोनों में इन दोनों में से आपके पास कोई भी शेड है तो आप वो यूज़ कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो मैक का बर्न स्पाइस बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा है। एंड इसके ऊपर मैं अप्लाई करने वाली हूँ ग्लॉस। अभी आप लोगों को क्वेश्चन होगा कि मैम ग्लॉस कैसे बाय करें, हम खाना खाते हैं तो हमारा ग्लॉस निकल जाता है। तो मैं फेंटी ब्यूटी का ग्लॉस यूज़ करती हूँ, इट्स माई पर्सनल फेवरेट, क्योंकि खाना खाओ पानी पियो तो भी ये ग्लॉस नहीं निकलता है। लेकिन अगर आपका बजट कम है, आपको अगर बजट फ्रेंडली चाहिए तो शॉपरेल का मुझे बहुत पसंद है, वो भी आप बाय कर सकते हैं, वो भी काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग रहता है। और आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितना ईजी तरीके से हमने एकदम ग्लॉसी लिप्स बना दिए हैं। ऑल ओवर मेकअप हमारा पूरा डन हो चुका है, लेकिन फाइनल लुक के लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा क्योंकि आ गया है। सो यहाँ पे आप फाइनल लुक देख सकते हो। Thank you so so much यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जिन्होंने भी देखी है दिल से थैंक यू गाइस। जिन्होंने भी देखी है वो अपना नाम कमेंट में you know update करेंगे कि मेरा नाम ये है, तो मुझे पता चले कि कौन कौन मेरी वीडियो पूरी देखता है। सो जल्दी जल्दी कॉमेंट डाउन। तब तक हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, इससे भी ज़्यादा अच्छा, इससे भी बेहतरीन। तब तक आप प्रैक्टिस करते रहिए, मेकअप सीखते रहिए, मुझे टैग करते रहिए। Bye bye, thank you guys and don't forget to subscribe.